नमस्कार, आप सबका स्वागत है let's crack UPSC CSE Hindi पर। मैं Lalit Yadav आप सबका बहुत बहुत हार्दिक अभिनंदन करता हूं। चलिए तो क्लास स्टार्ट करने से पहले जो मेरे दोस्त मुझे नहीं जानते, मेरा नाम Lalit Yadav है। मैंने डबल एमए किया है लोक प्रशासन और राजनीति विज्ञान दोनों विषयों से, गोल्ड मेडलिस्ट रहा हूं, अपनी यूनिवर्सिटी में फर्स्ट पोजीशन पर रहा हूं। एमफिल किया है, वहां पर भी मैं गोल्ड मेडलिस्ट रहा हूं। बीएड किया है, सीटेट क्वालिफाई है, नेट क्वालिफाई है मेरा लोक प्रशासन और राजनीति विज्ञान दोनों विषयों से सेपरेटली मैंने नेट क्वालिफाई किया हुआ है। बाकी अगर आपको फ्री पीडीएफ चाहिए क्लासेस का तो ये फ्री पीडीएफ के लिए इस टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का नाम है अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला ऑफिशियल। अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला ऑफिशियल, फिर से बोलता हूं, अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला ऑफिशियल। यहां पर आपको सारे पीडीएफ भी मिल जाएंगे। आप डायरेक्टली मेरे से कॉन्टेक्ट करना चाहते हैं, मेरे से गाइडेंस लेना चाहते हैं, बात करना चाहते हैं, टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर सब चीजें मौजूद हैं, डायरेक्टली मेरे से कॉन्टेक्ट कर पाएंगे। बाकी अगर आपको कंप्लीट कोर्स करना है, बहुत डिटेल से स्टडी करना है प्रॉपर मेंटरशिप के साथ, तो आप अनअकैडमी का कोर्स ले सकते हैं, क्योंकि अनअकैडमी के कोर्स के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो आपको कहीं नहीं मिलेंगे। फॉर एग्जाम्पल, सबसे पहला बेनिफिट, एक सब्सक्रिप्शन लेने से, एक सिंगल सब्सक्रिप्शन लेने से आपको इंडिया के सारे टॉप टीचर्स की क्लासेस मिल जाएंगी। लगभग 150 प्लस एजुकेटर्स हैं अनअकैडमी पर, आपको सभी टीचर्स की क्लासेस का एक्सेस मिलेगा। आप उनकी कोई भी क्लास किसी भी टाइम देख सकते हैं, ठीक है। आप हिंदी, इंग्लिश, बाइलिंगुअल तीनों मोड में क्लासेस मिलेंगी एक ही सिंगल सब्सक्रिप्शन से, यानी कि तीनों का एक्सेस रहेगा, अलग से कुछ नहीं करना पड़ेगा, अलग-अलग लैंग्वेज के लिए अलग-अलग सब्सक्रिप्शन नहीं, एक ही सब्सक्रिप्शन से तीनों मिल जाएंगे। जो देखना है देखिए, लाइव और रिकॉर्डेड दोनों सेशंस अवेलेबल रहेंगे। आप जैसा सेशन देखना चाहते हैं देखिए, कितनी भी बार देखिए। ये सब फीचर्स अनअकैडमी पर हैं और बहुत सारे रिजल्ट अनअकैडमी से रेगुलर होते हैं। देखिए हर साल डेढ़ सौ से भी ज्यादा, एक सौ सत्तर अस्सी के आसपास रिजल्ट अनअकैडमी से हो रहे हैं। बहुत सारे टॉपर्स अनअकैडमी से पढ़ करके एग्जाम क्रैक करके निकल रहे हैं, तो आप भी उनमें से एक हो सकते हैं अगर आप तैयारी कर रहे हैं। अब जब भी अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं ना, तो आपकी मैं एक बहुत बड़ी हेल्प कर सकता हूं अनअकैडमी सब्सक्रिप्शन में। हेल्प ये कि जब भी आप कोर्स लेंगे, जैसे अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन का ये प्लेटफॉर्म ओपन करेंगे तो यहां पर आइकॉनिक प्लस लाइट तीन तरीके के कोर्स दिखेंगे। इन सब में मैं आपकी एक बहुत बड़ी हेल्प कर सकता हूं। क्या? जब भी आप कोर्स सेलेक्ट करेंगे तो आपको मैं फीस में डिस्काउंट दिलवा सकता हूं। डिस्काउंट के लिए कैसे होगा, आप जब कोर्स सेलेक्ट करते हैं तो यहां पर नीचे एक कोड डालने का ऑप्शन आता है, रेफरल कोड डालने का ऑप्शन आता है इधर। तो उस रेफरल कोड में आपको ये डालना है L Y L I V E, इसको अप्लाई कर देना है, फीस में डिस्काउंट हो जाएगा। जो भी अनअकैडमी पर ऑफर चल रहा होगा वो ऑफर आपको मिल जाएगा। Off discount time to time change होता रहता है, कभी टेन परसेंट, कभी twenty percent, twenty five percent भी होता है कई बार। कई बार आपको एक्सटेंड कोर्स तीन चार छह महीने एक्स्ट्रा मिल जाते हैं। बहुत सारे ऑफर्स आते हैं, जो भी ऑफर है सब ऑफर इस कोड से मिलेंगे। इसको कोड टू सक्सेस बोलते हैं। रीजन क्या कि फीस में डिस्काउंट, इसके साथ साथ मेरी पर्सनल गाइडेंस मिलेगी। मैं अपने सारे स्टूडेंट्स को पर्सनली गाइड करता हूं, वन ऑन वन गाइड करता हूं। देखिए आपकी कमियां क्या हैं, आपकी खूबियां क्या हैं, आपकी सिचुएशन को देखते हुए, आपकी कमियों को दूर करते हुए आपके लिए एक अलग से स्ट्रेटेजी बनाने की जरूरत पड़ती है।
और वो एक टीचर ही कर सकता है, क्योंकि वो ज्यादा बेहतर तरीके से आपकी सिचुएशन को समझ सकता है, क्योंकि सबकी सिचुएशन एक जैसी नहीं होती है। तो इसलिए आपकी इस एग्जाम की तैयारी में एक टीचर का, एक मेंटर का होना बहुत जरूरी है। गाइडेंस मैं खुद देता हूं, बिना मैनेजर असिस्टेंट के देता हूं, और मेरा यही मानना है कि मैनेजर असिस्टेंट के माध्यम से गाइडेंस नहीं होती है, उनके माध्यम से गाइडेंस होती है तो फिर सब लोग आईएएस बन जाते हैं। आईएएस यूपीएससी का एग्जाम क्रैक करने के लिए टीचर की गाइडेंस चाहिए, तो मैं खुद ही गाइड करता हूं। आप जब भी मेरे से कॉल करेंगे, कॉन्टेक्ट करेंगे, आपकी डायरेक्ट बात, सीधी बात मेरे से होगी। मेरी टीम सोशल मीडिया पर, बाकी जगह पर रिप्लाई करती है, लेकिन कॉल करते हैं तो मैं ही रिसीव करता हूं और कॉल बैक भी मैं करता हूं। हाँ, कई बार लेट जरूर हो जाता है क्योंकि इतने सारे बच्चों के साथ मैं बात कर रहा हूं, क्लासेस भी ले रहा हूं, तो आपको चिंता नहीं करना। आप जब भी कॉन्टेक्ट करेंगे विद इन 24 टू 36 आवर्स, 36 घंटे के अंदर अंदर मैं आपको वापस करूंगा कॉन्टेक्ट और आपकी डायरेक्ट बात मेरे से हो जाएगी। आपको मेरे से गाइडेंस लेनी है, अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन लेना है, जो भी चीज जाननी है आप बिंदास मेरे से बात कर सकते हैं। सब्सक्रिप्शन लेना है तो कॉल जरूर कर लेना। सब्सक्रिप्शन लेने से पहले मेरे से एक बार कॉन्टेक्ट जरूर कर लेना, क्योंकि बिना रेफरल कोड के कोई फिर बाद में आपको जब गाइडेंस नहीं मिलती तो फिर परेशान हो जाते हैं बहुत सारे कि बच्चे की सर हमने तो ऐसे ऐसे ले लिया लेकिन अब क्या करें, तो फिर उसके बाद हम भी कोई सपोर्ट नहीं कर पाएंगे। इसलिए पहले ही समझदारी से आना है, एल वाई लाइव कोड लगा करके सब्सक्रिप्शन लेना है। हर हफ्ते एक नया बैच शुरू होता है, फाउंडेशन बैच अनअकैडमी पर शुरू हो चुका है, बिल्कुल बेसिक से जी, एकदम जीरो से। आप ईएमआई पर भी सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, मंथली बेसिस पर भी सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं, यानी कि आपको एक साथ पूरा पैसा देने की भी जरूरत नहीं है। और आपके पास अगर पैसा नहीं भी है तो भी मैं आपको एजुकेशन लोन से सब्सक्रिप्शन दिला सकता हूं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज, अपनी गारंटी पर आपको मैं एजुकेशन लोन दिला दूंगा, चाहे आपके अकाउंट में एक भी रुपया ना हो, ठीक है। फ्री तो नहीं करा सकते हैं क्योंकि हमारा नहीं है, हम भी एज ए टीचर पढ़ाते हैं, लेकिन मेरी तरफ से जो हेल्प हो सकती है मैं आपकी हेल्प करा दूंगा, ठीक है। आप मेरे से कॉन्टेक्ट कर लेना, जितनी हेल्प बन पाएगी पूरी हेल्प करेंगे, ये मेरा आपसे वादा है। कॉन्टेक्ट करने के लिए मैंने आपको बता दिया टेलीग्राम चैनल Unacademy Lalit Yadav की पाठशाला ऑफिशियल, अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला ऑफिशियल ज्वाइन कर लीजिए, वहां पर सब चीजें सारी डिटेल्स मिल जाएंगी, डायरेक्ट मेरे से कॉन्टेक्ट कर पाएंगे। ये कुछ मेरे एरियाज हैं जो मैं पढ़ाता हूं, तो इनकी क्लासेस भी आपको मिल जाएंगी। यूट्यूब पर आप मेरे नाम से सर्च करेंगे तो बहुत सारी क्लासेस आपको मिल जाएंगी। ये टेलीग्राम चैनल है, ये कोड है, इस कोड को याद रखिएगा L Y L I V E. और क्लास को लाइक शेयर करते जाना है, एकदम बिल्कुल हाई जोश के साथ क्लास में एंट्री करनी है। अब क्लास लंबी चलेगी, ये एक बेसिक इंफॉर्मेशन थी जो मैंने आपको बता दी। एक हाई जोश के साथ रहना है। अनअकैडमी का कोर्स जब भी लें कोड याद रखिएगा एल वाई लाइव लगाना है, मेरे से बात कर लेनी है। तो एकदम हाई जोश बताने सब दोस्त कैसे, हाउस द जोश, आंसर आना चाहिए हाई सर, हाउस द जोश। एक हाई जोश के साथ सब लोग आंसर दीजिए और सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। चलिए तो मैं सेशन स्टार्ट करता हूं एकदम।
ये प्री और मेंस दोनों के दृष्टिकोण से बहुत इंपॉर्टेंट है। election वाले चैप्टर तक जाने से पहले मैं आप सबको एक चीज, एक फिल्म का सजेशन देना चाहूंगा कि जितने भी मेरे दोस्त हैं वो एक फिल्म जरूर देखना, एक मूवी जरूर देखना। उस मूवी का नाम है न्यूटन। न्यूटन नाम की मूवी है। राजकुमार राव और पंकज त्रिपाठी, ये दो इसके अंदर एक्टर हैं और बहुत बेहतरीन मूवी है। उसमें पूरी की पूरी पंच, जो चुनाव प्रणाली है, चुनाव प्रक्रिया है, किस तरीके से ट्रेनिंग दी जाती है, किस तरीके से लोगों को चुनावों के लिए वहां पर अपॉइंट किया जाता है, उनकी ट्रेनिंग कैसे होती है, कैसे उनको मशीन दी जाती है, उसकी सुरक्षा उनको क्या करना है, रिटर्निंग ऑफिसर और बाकी सब ऑफिसर्स इनके अधिकार क्या होते हैं, सिक्योरिटी जो वहां पर दी जाती है वो कैसे करते हैं, किस तरीके की समस्याएं आती हैं, वो सारी की सारी चीजें आपको वहां पर देखने को मिलेंगी। ठीक है, तो न्यूटन मूवी सभी लोग जितने भी मेरे प्यारे दोस्त हैं वो सब के सब देखेंगे। ठीक, चलिए अब election की बात करते हैं, प्री के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। भारत के अगर हम कॉन्स्टिट्यूशन की अगर हम बात करते हैं, यहां पर थोड़ा सा टाइपिंग एरर कई बार हो जाता है। आर्टिकल 324 से 329 तक में आपको निर्वाचन से संबंधित कुछ प्रावधान देखने को मिलते हैं। सबसे पहले तो भारत के अंदर की निर्वाचन करवाएगा कौन? तो भारत का निर्वाचन करवाने के लिए अनुच्छेद 324 में निर्वाचन आयोग की व्यवस्था की गई। किसी भी देश को अगर लोकतांत्रिक कहना है, लोकतंत्र कहना है, तो वास्तविक लोकतांत्रिक देश वही होगा जिसमें स्वतंत्र आधार पर election होगा, फेयर तरीके से election होगा, सबको election में पार्टिसिपेशन करने का मौका मिलेगा। तो मान लेते हैं कि स्वतंत्र आधार पर election कैसे होगा, क्योंकि आपने देखा होगा election तो पाकिस्तान में भी होते हैं, election तो चीन में भी होते हैं, election तो जिम्बाब्वे में भी होते हैं। क्या ऐसा होने से वो तीनों देश लोकतांत्रिक हो गए? इसका उत्तर रहेगा नहीं रहे। जैसे जिम्बाब्वे का ही उदाहरण ले लेते हैं, वहां पर जब भी election होता है तो एक ही पार्टी जीतती आई है। रॉबर्ट मुगाबे नाम के एक व्यक्ति है, उनकी पार्टी है, उनका नाम है जानू पीएफ। आप वाली जानू का नाम नहीं ले रहा हूं, घबराओ मत, ठीक है, ये दूसरी जानू है, इस पार्टी का नाम है जानू पीएफ। अभी अपनी जानू के सपनों में जाने का टाइम नहीं है, अभी यहां पर क्लास में रहना है सबको, ठीक है। वो क्या करता है, वो 30 साल से पता नहीं कितने दशकों से वही जीतती आ रही है। उसका मतलब ये नहीं कि वहां पर और पार्टियां नहीं है, रीजन ये है कि election जो है धांधली होती है, सरकारी अधिकारियों को जबरदस्ती सरकार के पक्ष में वोट डालने के लिए बोला जाता है, ठीक है। तो ये कई सारी चीजें हैं जिसके कारण election ढंग से नहीं हो पाता है। अब भारत में वास्तविक लोकतंत्र की अनुभूति तभी हो सकती थी जब चुनाव अच्छे से हो, स्वतंत्र आधार पर हो। इसलिए चुनाव आयोग का प्रावधान किया गया जो कि स्वतंत्र है, सरकार के अधीन होकर के काम नहीं करता। जब भी election के टाइम निर्वाचन आयोग अपनी भूमिका निभाता है, वो बिना किसी दबाव, बिना किसी बाहरी हस्तक्षेप के काम करता है।
और ये भारत के सारे प्रमुख प्रमुख निर्वाचन, अगर हम बात करते हैं संसद के, संसद में क्या आ गया, लोकसभा और राज्यसभा, इसके election कराते हैं। राज्य विधायिका यानी कि विधानसभा और विधान परिषद, इसका election कराता है। राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, इनके चुनाव से लेकर के जितनी भी चीजें हैं सारी की सारी चीजों का काम जो है वो ये करते हैं। इसके स्ट्रक्चर को हम ऑलरेडी देख चुके हैं, लेकिन अब आगे भी हम देखेंगे दोबारा से कि इसका स्ट्रक्चर क्या होता है। तीन सदस्यीय निकाय हैं, ठीक है। निर्वाचन आयोग में एक मुख्य निर्वाचन आयुक्त और दो निर्वाचन आयुक्त होते हैं। एक इंटरेस्टिंग सी चीज बताता हूं मैं आपको निर्वाचन आयोग के लेकर के। नाइनटीन, 1989 तक निर्वाचन आयोग जो है उसमें केवल एक सदस्य होता था, लेकिन 1989 में भारत में उम्र घटाई जाती है वोटिंग की, 18 साल कर दी जाती है 21 साल से। तो एक ही झटके में करोड़ों वोटर पैदा हो जाते हैं। तो उनके कार्यभार को संभालने के लिए एक निर्वाचन आयुक्त जो है वो कम पड़ रहा था, तो वहां से तीन सदस्य इसको बनाया गया। हालांकि बाद में फिर से एक सदस्य कर दिया गया और उन्नीस सौ तिरानवे में एक बार फिर से तीन सदस्य बनाया और अब तीन सदस्य निकाय जो है वो ये है। तो एक तो निर्वाचन व्यवस्था में आपने इनका आधार दिया। दूसरी चीज की अगर हम बात करते हैं तो संसद और प्रत्येक राज्य की विधायिका के चुनाव के लिए प्रत्येक निर्वाचन क्षेत्र में केवल एक मतदाता सूची होनी चाहिए, यानी कि अलग-अलग मतदाता सूची बनाने का प्रावधान नहीं है कि भैया इस मतदाता सूची में ये लोग आएंगे, इस मतदाता सूची में ये, सबके लिए सेम एक तरीके की एक ही मतदाता सूची होनी चाहिए। इसका रीजन यह है कि किसी भी तरीके से कोई भी सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व नहीं दिया गया। सांप्रदायिक प्रतिनिधित्व की बात करते हैं कैसे, आपने दो अधिनियम सुने होंगे, एक तो 1909 का अधिनियम मार्ले मिंटो एक्ट नाम सुना होगा। उसने क्या किया था, भारत के अंदर पहली बार सांप्रदायिक आधार पर निर्वाचन व्यवस्था प्रारंभ की। उसने प्रावधान कर दिया कि मुस्लिम केवल मुस्लिमों के लिए वोट डालेंगे, हिंदू केवल हिंदुओं के लिए वोट डालेंगे। तो वहां से दोनों ने भारत में फूट डालो शासन करो की राजनीति प्रारंभ की थी। ऐसे ही फिर 1919 के अधिनियम मोंटेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार जिसको बोला जाता है, उसमें हिंदू और मुस्लिम ये विभाजन तो रखा ही गया, उसके साथ साथ ये भी रख दिया गया कि भाई ईसाई ईसाई को डालेंगे, सिख सिख को डालेंगे, यूरोपियन यूरोपियन को डालेंगे, इस तरीके का विभाजन कर दिया गया। तो सबके लिए अलग-अलग किस्म की मतदाता सूची बनाई जाती थी। अब आजादी के बाद क्योंकि भारत में सभी लोगों को इक्वल राइट दिए गए, बराबर अधिकार दिए गए, और सबको ये अनुभूति भी प्रदान करनी थी कि भाई सब लोगों को बराबर अधिकार है, भारत में किसी के साथ किसी तरीके का भेदभाव नहीं होता, इसलिए हमारे देश में एक ही मतदाता सूची का प्रावधान किया है election के टाइम। अगर राज्य में एक मतदाता सूची बनाई जा रही है तो एक ही मतदाता सूची बनाई जाएगी, उसमें सारे जाति धर्म भाषा के लोग उसी मतदाता सूची में रहेंगे, अलग-अलग आधार पर नहीं बनाई जाती। तो ये भारत के लोकतांत्रिक प्रक्रिया की एक खूबी उसको दिखाता है। इसके साथ साथ देखिए सेम धर्म, नस्ल, जाति, लिंग, इनमें से किसी एक आधार पर आप मतदाता सूची में अपात्र नहीं हो सकते। लोकसभा और राज्य की विधानसभा, इनके election जो है वो वयस्क मताधिकार के आधार पर होते हैं। यानी कि ये ऐसे दो सदन हैं जहां पर सरकारें बनाई जाती हैं। लोकसभा में केंद्र की सरकार बनती है, राज, राज्य की जो विधानसभा है उसमें राज्य की सरकार बनती है। और ऐसे में जहां पर सरकार बन रही है, कार्यपालिका बन रही है, जिसको पूरा शासन चलाना है, नीतियां बनाने में रोल प्ले करना है, तो उनको चुनने का जो अधिकार है वो सीधे लोगों को दे दिया गया बिना किसी भेदभाव के। आजादी से पहले आप देखोगे वोटिंग का अधिकार भारत में सभी लोगों के पास नहीं था। वोटिंग के अधिकार में दो कंडीशन होती थी आजादी से पहले, या तो आप बहुत अमीर होने चाहिए, राजा महाराजा अधिराज नवाब, इस तरीके से तो आपको वोट डालने का अधिकार मिल सकता था, या फिर आप बहुत उच्च स्तर के शिक्षित व्यक्ति होने चाहिए, बहुत हाई लेवल की आपके पास शैक्षणिक डिग्रियां होनी चाहिए तो आप डाल सकते थे। यानी कि गरीब लोग, अशिक्षित लोग, कम पढ़े लिखे लोग वो वोट नहीं डाल सकते थे। तो भारत की दस प्रतिशत से भी कम जनसंख्या को वोटिंग के अधिकार थे। आजादी के बाद इस सारी प्रवृत्तियों से निकलना था, सब लोगों को बराबरी का अनुभव कराना था। उसका अनुभव कराने का एक सिंपल सा तरीका था कि सब लोगों को बिना जाति, धर्म, लिंग, उनकी शिक्षा, उनकी अमीरी गरीबी देखे एक समान अधिकार दे दिए गए वोट के रूप में कि भाई जो भी भारत का नागरिक है अगर वो 21 साल का होता है, मैं उस समय की बात कर रहा हूं आजादी के टाइम की, उस समय वोट की उम्र 21 साल थी, यह ध्यान रखना। 1989 में बाद में उम्र को घटा करके 18 साल किया गया। उस समय यह कहा गया कि 21 साल का जो भी हो गया वो भारत का नागरिक वो वोट डालेगा, चाहे वो कितना अमीर हो कितना गरीब हो, पढ़ा लिखा हो ना पढ़ा लिखा हो, किसी जाति धर्म भाषा लिंग कहीं से भी हो, सबको एक बराबर वोट राइट मिलेगा। वर्तमान में 18 है उम्र। अंबानी वो वोट डालने जाएंगे, वो भी एक ही वोट डाल करके आएंगे। ऐसा तो नहीं है कि इतना सारा खजाना है जा करके पूरी वोटिंग खरीद लेंगे, पूरा बूथ ही खरीद लेंगे कि चलो भैया है ना, हम तो सारी चीजें वैसे भी खरीद लेते हैं, ये पूरा का पूरा election वाला बूथ ये मैंने खरीद लिया, इस पर सारे वोट मेरे डलेंगे, ऐसा नहीं होता है। हमारे प्रधानमंत्री जी जाएंगे वो भी एक ही वोट डाल पाएंगे। और वहीं दूसरी तरफ सड़क किनारे कुल्फी बेचने वाले हमारे दोस्त हैं, भाई हैं, सब्जी बेचने वाले हमारे भाई हैं, गोलगप्पा बेचने वाले भैया हैं, वो सारे लोग वो भी वोट डालने जाएंगे, उनको भी एक ही वोट का अधिकार है। और सबको एक ही लाइन में लग करके वोट डालना पड़ेगा, ऐसा भी नहीं है कि स्पेशल लाइन बनाई जाएगी, सभी एक लाइन में लग करके वोट डालेंगे। अगर आपने एनसीईआरटी पढ़ी होंगी तो एनसीईआरटी में सारे के सारे प्रोविजन हैं, तो इस आधार पर होता है।
इसके साथ साथ संविधान जो है ना समय समय पर निर्वाचन क्षेत्रों के परिसीमन की बात करता है कि भाई क्योंकि जनसंख्या बदल जाती है, उसमें कमी ज्यादा होता रहता है, तो परिसीमन करना आवश्यक है। तो परिसीमन आयोग जो है वो संसद बनाता है, संसद को ये पावर दी गई है। और परिसीमन आयोग ने जो फैसला दिया वो फुल एंड फाइनल होता है, आप किसी भी कोर्ट में उसको चेंज नहीं कर सकते, और कोर्ट के साथ साथ ना ही संसद और ना ही राज्य का विधानमंडल उसको बदल सकता है। इनके फैसले जो है ना वो परिसीमन आयोग द्वारा पारित फैसले जो और आदेश हैं वो अंतिम होते हैं, किसी भी न्यायालय में चुनौती नहीं दी जा सकती। अब परिसीमन आयोग क्या है, इसका चैप्टर आगे आने वाले में है, जिसमें हम अलग-अलग कानून पढ़ेंगे, चुनाव कानून, तो उसमें हम परिसीमन आयोग को भी पढ़ेंगे, तो उसमें हम डिटेल से देख लेंगे। अभी हम बस ये देख लेते हैं भारत में चुनाव तंत्र क्या है, किस तरीके से चुनाव तंत्र होता है, किस तरीके से चुनाव होता है। election commission का हमने देख लिया 324 में एक मुख्य चुनाव आयुक्त और दो अन्य चुनाव आयुक्त होते हैं, बराबर शक्तियां होती हैं, ठीक है। अपॉइंटमेंट राष्ट्रपति करते हैं, इनको हटाना जो है वो एक बहुत जटिल प्रक्रिया है, संसद की भूमिका उसमें रहती है, अपनी मन मर्जी से सरकार हटा नहीं सकती है, तो ऐसे में ये स्वतंत्र होकर के कार्य करते हैं। अब मुद्दा आ जाता है कि वास्तविकता में election कैसे होता है, निर्वाचन आयोग ये सारा काम करता कैसे है, किस तरीके से काम करता है, तो उसको बड़े ध्यान से समझना। देखिए एक राज्य होता है, एक राज्य कई हिस्सों में आप देखोगे उसका बटा हुआ देख मिलेगा। आप जैसे कैसे मिलेगा मैं बताता हूं। मान लेते हैं कि एक राज्य है, अब उस राज्य में कुछ जिले होंगे, ठीक है। अब हर जिले के अंदर कुछ ब्लॉक ये जो है ये आपको देखने को मिलेंगे। तो इन तीनों स्तर पर election के संचालन के लिए अलग-अलग तरीके के अधिकारियों की नियुक्ति निर्वाचन आयोग के द्वारा की जाती है, ठीक है मेरे दोस्त। अब अगर हम बात करते हैं, इसको ध्यान से समझिए, जितने भी मेरे दोस्त हैं सारे के सारे लोग, हाउस द जोश, हाउस द जोश, एक आंसर आना चाहिए हाई सर, सब लोगों का आंसर आना चाहिए हाई सर। कैसा है भाई जोश, जोश कैसे है, हाई है कि नहीं? आप सब लोग जो यहां पर लाइव हैं उनका आंसर आना चाहिए हाई सर। गजब गजब, क्या बात है, बहुत बढ़िया। यही हाई जोश आपको है ना बनाए रखना है हमेशा यहां पर। चलिए, जब भी हम मुख्य निर्वाचन अधिकारी की बात करते हैं तो किसी राज्य या संघीय क्षेत्र का जो मुख्य चुनाव अधिकारी है, इसको मैं एक बार मिटा देता हूं यहां से, वो उस राज्य या संघीय क्षेत्र में चुनाव कार्यों का पर्यवेक्षण करने को अधिकृत है, जिसका निर्वाचन आयोग अधीक्षण निर्देशन नियंत्रण करता है। इसका मतलब सिंपल सा है, ये समझिए, जो मुख्य निर्वाचन अधिकारी है वो राज्य के स्तर पर, पूरे राज्य के स्तर पर जो चुनाव चल रहा है उसका अधीक्षण वगैरह करता है। लाइट चली गई है यार मेरे पास, अगर आपको दिखाई दे रहा हूं, क्या हुआ कि लाइट चली गई है, ठीक है।
थोड़ा एक मिनट रुक जाइए, लाइट चली गई यहाँ पर, इंटरनेट कहीं अटक ना जाए। अभी मेरी शक्ल नहीं दिखेगी लेकिन मेरे अलावा आपको बाकी सब कुछ दिखाई देगा यहाँ पर, तो चिंता नहीं करना है। एक मिनट रुक जाते हैं, एक मिनट रुक करके देख लेते हैं, तब तक मैं इन में से किसी का ये थोड़ा इंतजाम कर देता हूं। यहां पर बारिश बहुत भयंकर आ रही है, आपके साइड भी बारिश आ रही है क्या? चंडीगढ़ में बहुत खतरनाक बारिश हो रही है आज। अच्छा, सोनम के यहां पर बारिश हो रही है। एक मिनट दीजिए मेरे को, मैं थोड़ा सा इनको एक बार वो करता हूं जरा कोशिश। कौन है ये? बाकी आप सब लोग मेरे जितने भी दोस्त हैं वो एकदम बिल्कुल भी वो नहीं होना है, एकदम जोश के साथ बने रहना है, दिखाना है हाउस द जोश, कैसा है जोश, ठीक है, जोश में बने रहना है। अभी मैंने कोशिश करी है इस व्यक्ति का समाधान करने की, तो उम्मीद करता हूं आपको मैसेज नहीं दिखे होंगे। कितने ज्यादा ब्लॉक करना पड़ा यार, कितनी आईडी ब्लॉक भाई साहब।
लेकिन फाइनली आपको अच्छी लगी होगी, आपको सही लगा होगा, ठीक है। अभी मेरे को लगता है कि चैट बॉक्स क्लियर हो गई, चैट बॉक्स क्लियर हो गया, ठीक है। चलो थोड़ा टाइम लगा लेकिन चीजें कर दी। अब इसके बाद थोड़ा जोश दिखाना आप सब लोग। हाउस द जोश? अब सबका जोश होना चाहिए, अब सब लोग यहां पर बने रहना चाहिए नॉन स्टॉप। थोड़ी देर के लिए मेरी शक्ल नहीं दिखे कोई बात नहीं, ठीक है। और अगर मेरी टीम के कोई भी लोग देख रहे हैं, कोई भी इस तरीके से बदतमीजी करता हुआ पाया जाता है, तुरंत एक झटके में ब्लॉक कर दीजिए। यहां पर कमेंट बॉक्स में केवल मेरे बच्चे होने चाहिए, मेरे दोस्त होने चाहिए, जो लोग बात करते हैं, है ना, जो आपस में प्यार मोहब्बत बढ़ा रहे होते हैं उनके लिए ठीक है, लेकिन कोई एक्स्ट्रा करके ऐवें ही फालतू की चीजें करता है उन सबको ब्लॉक कर देना। यहां वालों पर थोड़ी सी दया रखना, अगर ज्यादा अभद्र भाषा का प्रयोग करें तो ही ब्लॉक करना इनको, बाकी थोड़ा मोड़ा नॉर्मल <laughs> इनको चलने देना, ठीक है। <laughs> चलिए, ये चीज यार आप लोगों ने मेरे को पहले क्यों नहीं बताई? आप लोग पहले बताते तो मैं ये पहले ही कर देता, ठीक है। मैं थोड़ा सा इसीलिए रुक रहा हूं, मैं इंतजार कर रहा हूं लाइट आ जाए, लाइट आ जाए तो आपको मैं यहां से आगे कंटिन्यू करूं, और आगे कंटिन्यू करें तो फिर आपको थोड़ा अच्छे से समझ में भी आएगा, क्योंकि जब तक लाइट नहीं आएगी शक्ल दिखेगी नहीं आप लोगों में से बहुत सारे लोग फिर देखते रहेंगे सर ये क्या हो रहा है, भूत बन करके पढ़ा रहे सर, है ना। देखिए यूपीएससी के लिए आप सभी लोग एलिजिबल हैं जब तक आपको वो सजा नहीं हो जाती। आपके ऊपर केस हो जाने का मतलब ये नहीं है कि आप दोषी भी हो गए। केस लोग झूठा भी दायर कर देते हैं बहुत सारे लोग, उसका मतलब ये नहीं है कि आप दोषी हो गए। आप हर चीज के लिए एलिजिबल हैं, वोट देने के लिए, election लड़ने के लिए, एग्जाम देने के लिए। बस आपको उसका जस्टिफिकेशन देना पड़ेगा वहां पर कि भाई देखो मेरे पास ऊपर क्यों केस हुआ, क्या रीजन था, आपको बस और कुछ नहीं। आ, ठीक है जी।
आपको ज्यादा डिटेल में पढ़ना है, मेरी टीम से बात करनी है तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम चैनल का नाम है अनअकैडमी Lalit Yadav की पाठशाला। चलो जी, आ गई लाइट, आ गई, अब ठीक है, अब आगे बढ़ते, ठीक है। चलिए अब पढ़ते चले जाइएगा, बने रहिएगा। जब भी हम election की बात करते हैं ना, पूरे election के स्तर पर, तो एक तो होते हैं मुख्य निर्वाचन अधिकारी, एक होते हैं जिला निर्वाचन अधिकारी जिनकी जिम्मेदारी जिला के लेवल पर होता है, एक रिटर्निंग ऑफिसर होते हैं जो किसी विधानसभा क्षेत्र का जो चुनाव होता है ना, उस चुनाव के लिए होते हैं। इसको मैं समझाता हूं, इसको समझिए। अगर हम बात करते हैं, देखिए मैं एक एग्जांपल से समझाता हूं। एक मेरा राज्य है, मैं ले लेता हूं कि हरियाणा मेरा राज्य है, ठीक है जी। अब हरियाणा राज्य में election होना है, तो हरियाणा राज्य में election होगा तो इसकी पूरी देखरेख सीईओ करेगा, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, मुख्य निर्वाचन अधिकारी, मुख्य निर्वाचन अधिकारी। इसकी जिम्मेदारी जो है वो रहेगी क्या, पूरे राज्य के स्तर पर चुनाव की व्यवस्था देखना। अब ऐसे में हरियाणा के अंदर कई सारे डिस्ट्रिक्ट हो सकते हैं, ठीक है, कई सारे जिले हो सकते हैं। जैसे कि मान लेते हैं कि एक मेरा जिला है महेंद्रगढ़, ठीक है, महेंद्रगढ़। एक जिला हम लगा लेते हैं कि मान लेते हैं कि रोहतक है, ठीक है। एक जिला हम लगा लेते हैं कि सोनीपत है, और एक जिला हम लगा लेते हैं कि गुरुग्राम है, गुड़गांव जिसको आप बोलते हैं। मान लेते हैं कि ये चार जिले हैं। अब इन जिले के स्तर पर जिला निर्वाचन अधिकारी होता है, इसको हम बोलते हैं डीईओ, डिस्ट्रिक्ट election commission. तो यहां पर क्या होगा, डीईओ होंगे, ठीक है, डीईओ होंगे हर जिले के लेवल पर, डिस्ट्रिक्ट election ऑफिसर डीईओ, जिला निर्वाचन अधिकारी होंगे। अब हर जिले में कई सारी विधानसभा की सीटें हो सकती हैं, जरूरी नहीं है कि एक जिले में एक ही सीट हो, वो तो जनसंख्या पर डिपेंड करता है। और एक जिले में लोकसभा की भी सीटें आप देखोगे तो हो सकता है कि जहां पर जनसंख्या कम हो वहां पर दो तीन जिलों को एक साथ मिला करके एक लोकसभा की सीट बना दी जाए, या किसी जिले में बहुत ज्यादा जनसंख्या है तो उसको दो हिस्सों में बांट करके दो लोकसभा सीटें कर दी जाए, ठीक है। तो अब यहां पर हर जिले के अंदर क्या होते हैं, निर्वाचन क्षेत्र होते हैं, जो निर्वाचन क्षेत्र होते हैं, निर्वाचन या निर्वाचन क्षेत्र जहां पर एक सीट होती है, ठीक है। तो इन निर्वाचन क्षेत्र का जो अधीक्षण और काम देखना है वो करते हैं रिटर्निंग ऑफिसर, यहां पर होते हैं आरओ, ये रिटर्निंग ऑफिसर है। तो ये संसदीय या विधानसभा के क्षेत्र की election की सारी की सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी इनकी होती है। जिला के स्तर पर जितने भी संसदीय स्तर, जितने भी जो क्षेत्र हैं election हो रहे हैं, वो जिला निर्वाचन अधिकारी और पूरे राज्य के लिए मुख्य निर्वाचन अधिकारी, इतना ही आपको ध्यान रखना है। इनकी नियुक्ति कौन करता है ये ध्यान रखना, निर्वाचन आयोग जो है वो इनकी नियुक्ति करता है। इस चीज को ध्यान से रखते हुए चलना है। चलिए, इसके साथ साथ एक चुनाव निबंधन पदाधिकारी भी होते हैं, इसको इलेक्टोरल रजिस्टर रजिस्ट्रेशन ऑफिसर बोला जाता है, ईआरओ। इसका रीजन क्या है? क्योंकि चुनाव क्षेत्र में जितनी भी जो मतदाता सूची है उसको तैयार कराना, ठीक है, उसको तैयार कराने के लिए यही व्यक्ति होते हैं जो जिम्मेदार हैं। जब भी आप देखोगे election होगा तो election के टाइम एक वोटर लिस्ट तैयारी की जाती है। जो पुराने वोटर जिनकी डेथ हो चुकी है या अपना एरिया छोड़ करके कहीं और चले गए, किसी ने भारत की नागरिकता छोड़ दी, विदेश में जाकर के बस गए, ठीक है, विदेश में, या उन लोगों का नाम हटाया जाता है। कुछ ऐसे लोग जो नए नए जवान हो गए, अडल्ट हो गए, है ना, 18 साल की उम्र पार कर चुके, उनको वोट देने का अधिकार मिलता है तो उनका नाम वहां पर जोड़ा जाता है। तो ये मतदाता सूची जो तैयार की जाती है वो इन्हीं के द्वारा तैयार की जाती है। चुनाव निबंधन पदाधिकारी जो है वो इसके लिए होते हैं। ऐसे ही पीठासीन अधिकारी, प्रिजाइडिंग ऑफिसर की अगर हम बात करोगे तो जो मतदान केंद्र के ऊपर मतदान का काम है वो प्रिजाइडिंग ऑफिसर करते हैं, ठीक है जी। जो मतदान केंद्र पर आप देखोगे, ये फोटो देखो सब, ये बड़ी फेमस फोटो रही है इंडिया में, और ये आपको दिखाता है कि देखो election के टाइम में आपको एक बहुत इंटरेस्टिंग सी चीज बताता हूं पत्रकार लोगों की। भारत में election बरसों से, दशकों से होते आ रहे हैं, आजादी के बाद से होते आ रहे हैं, और election में इतने सारे लोगों की ड्यूटी लगती है, इतने सारे टीचर और बहुत सारे लोग उसमें ड्यूटी में करते हैं। अब ऐसे में उनमें से किसी एक को खतरनाक तरीके से ढूंढ करके लाने का काम जो है वो करते हैं हमारे कई सारे जर्नलिस्ट भाई साहब। ये एक महिला थी, ये बड़ी फेमस हुई थी इनकी साड़ी के कारण। election, ये शायद शिक्षिका थी, टीचर थे, कौन थे, तो election के टाइम election बूथ पर ये रोल प्ले करते थे। क्या इनकी एग्जैक्ट भूमिका थी वो मेरे को नहीं पता, लेकिन चुनाव करवाने में इनकी भूमिका थी बूथ के लेवल पर। शायद रिटर्निंग ऑफिसर रही होंगी या पीठासीन अधिकारी, प्रिजाइडिंग ऑफिसर रहे होंगे वोट डलवाने के लिए। ये इतने वायरल हो गए इनकी सिर्फ इस चीज के लिए। तो लोग देखो, बाकी पुरुष भी होते हैं, पुरुषों की तरफ कोई ध्यान नहीं देता, इनकी तरफ जो पीछे चल रहे हैं उनकी भी देखो स्माइल देखो, खुशी देखो, इसी बहाने है ना। बाकी जो जितने भी मेल मेंबर है वो इतने बेचारे मेहनत कर रहे होते हैं दिन रात सारी चीज कर रहे हैं, उनकी फोटो नहीं छपेगी कभी भी। तो भारत के लोकतंत्र की ये भी एक खूबी है। तो जो मतदान के केंद्र पर जहां पर आप वोट डालने जाते हो, जिस क्षेत्र में, हर संसदीय क्षेत्र में अलग-अलग मतदान केंद्र होते हैं, क्योंकि एक ही मतदान केंद्र में बहुत सारे लोगों का election, बहुत सारे लोगों का वोट जो है वो आप नहीं करवा सकते, ठीक है। तो एक कुछ ही लोगों का वोट एक क्षेत्र में होता है, एक मतदान केंद्र में होता है। तो हर मतदान केंद्र में इस तरीके से आप देखोगे पीठासीन अधिकारी वो है, वो वोट करवाते हैं। अब इसके बाद अगर हम बात करते हैं तो कुछ पर्यवेक्षकों की भी नियुक्ति की जाती है election में। ऐसा नहीं है कि सारे लोग election करवाने में ही बिजी हैं। election के टाइम बहुत सारी गड़बड़ियां ना हो जाएं, धांधली ना हो, ठीक है, गलत तरीके से लोग, गलत तरीके से पार्टियां या उम्मीदवार लोगों को बहला फुसला ना रहे हो, उनके ऊपर निगरानी रखने के लिए भी काम किया जाता है। और ऐसा काम किया जाता है ऑब्जर्वर्स के द्वारा, पर्यवेक्षकों के द्वारा। और अलग-अलग तरीके के पर्यवेक्षक होते हैं, अलग-अलग तरीके के ऑब्जर्वर होते हैं, जिनको एक काम जो है फिक्स करके दिया जाता है। कैसे समझिएगा कि चुनाव आयोग को सुचारू रूप से आयोग जो है ना वो चुनावों को सुचारू रूप से संपन्न कराने के लिए सामान्य पर्यवेक्षक नियुक्त करते हैं। इन्हें स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनाव के लिए चुनाव प्रक्रिया के हर चरण पर ध्यान रखना पड़ता है। तो ये पूरे ओवरऑल election के टाइम जितने भी स्टेप्स हैं उन सभी स्टेप्स के ऊपर ये नजर बनाए रखते हैं। इसके साथ साथ कुछ व्यय पर्यवेक्षक होते हैं। व्यय पर्यवेक्षक क्या होते हैं, इनकी निगरानी, इनका यह देखना होता है कि भैया जैसे election के टाइम हर उम्मीदवार की एक सीमा, व्यय सीमा होती है, जिसको बोलते हैं ना चुनाव खर्च की सीमा। तो उस एक व्यय सीमा के तहत लोग खर्च कर रहे हैं कि नहीं, बहुत ज्यादा अत्यधिक तरीके से धन बल का प्रयोग करके लोगों का वोट खरीदना बेचना, इस तरीके की प्रक्रिया तो नहीं हो रही। तो ऐसे उम्मीदवारों का जो चुनाव खर्च है ना उसके ऊपर कड़ी निगरानी जो है ये रखते हैं व्यय पर्यवेक्षक। अगर इनको पता चलता है कि किसी ने वोटरों को लालच दिया है कि लो भैया दो हजार का नोट लो, दो हजार, दो दो हजार की चार पांच पत्तियां वोट हमें डाल करके आओ, इस तरीके की कोई भी चीज देखेंगे तो ये कंप्लेन कर सकते हैं और उनके कंप्लेन करने के बाद उस उम्मीदवार के ऊपर कार्यवाही जो है की जा सकती है। ठीक है जी, क्लियर। एक मिनट दीजिए मेरे को फिर से। चलिए जी आगे चलते हैं। ये हो गए व्यय पर्यवेक्षक। इसके साथ साथ पुलिस पर्यवेक्षक भी होते हैं। पुलिस पर्यवेक्षक की अगर हम बात करेंगे ना तो भारत का जो निर्वाचन आयोग है वो भारतीय पुलिस सेवा के अफसरों को पुलिस पर्यवेक्षकों के रूप में राज्य तथा जिला स्तर पर तैनात करते हैं। ये चुनाव क्षेत्र की संवेदनशीलता पर निर्भर करते हैं। अब ये चीज ध्यान रखना कि भारत के अंदर चुनाव क्षेत्रों को अलग-अलग कैटेगरी में बांटा जाता है। किसी को सामान्य कहा जाता है, यानी कि वहां पर कोई भी गड़बड़ होने की संभावना नहीं है, कोई भी विवाद होने की संभावना नहीं है। कुछ निर्वाचन क्षेत्र ऐसे हैं जिनको संवेदनशील क्षेत्र कहा जाता है, जहां पर हो सकता है कि भाई थोड़े दिन पहले कुछ दो गुटों में मुठभेड़ हुई हो, हो सकता है वहां पर कोई बाहुबली दबंग किस्म के लोग हो और वो आपस में उनके बीच में वहां पर election को पोलिंग बूथ लूटने की संभावना हो। कुछ को अति संवेदनशील में रखा जाता है।
क्योंकि हो सकता है कि वहां पर दो समुदायों के बीच, दो जातियों के बीच बहुत भयंकर दंगे हो चुके हों और वहां पर election हो रहा हो, ठीक है, पोलिंग बूथ लूटने की कोशिश की जाओ, इन हिसाब से जो है मतदान केंद्रों को बांटा जाता है, डिवाइड किया जाता है और उसी हिसाब से वहां पर सिक्योरिटी भी प्रोवाइड की जाती है। अति संवेदनशील क्षेत्र को देखना कि छावनी बना दिया जाता है एक तरीके से, वहां पर पुलिस, सीएपीएफ के जवान, आप खास करके सीआरपीएफ, उसका बड़ा रोल देखने को मिलेगा। वो लोग वहां पर चप्पे चप्पे पर हथियार लेकर के खड़े रहते हैं, आपको लगेगा कि यार ये election हो रहा है कि आपातकाल सा लग गया है, वो इस तरीके की चीजें जो है वो वहां पर देखने को मिलेंगी। ठीक है जी, ये है क्लियर। तो ऐसे में उन सारी क्षेत्रों में वहां पर कानून और व्यवस्था बनी रहे, ठीक है, उसके ऊपर नजर रखना, निष्पक्ष आधार पर चुनाव हो, कोई गलत कार्यवाही ना करे, कोई बूथ ना लूट ले जाए, कोई हमला उमला ना करे, इन सारी चीजों पर नजर रखने के लिए पुलिस पर्यवेक्षक होते हैं। अब एक जागरूकता पर्यवेक्षक भी हैं। 2014 में पहली बार अगर हम बात करते हैं ना, सोलहवीं लोकसभा चुनाव 2014 में आयोग ने केंद्रीय जागरूकता पर्यवेक्षक बहाल किए। फील्ड स्तर पर ये क्या करते हैं, चुनाव प्रक्रिया के कुशल तथा प्रभावकारी प्रबंधन को देखते हैं। खास करके वोटरों में जागरूकता को लेकर जागरूकता पर्यवेक्षकों को लगाया जाता है। वो समय-समय पर लोगों के साथ संपर्क करते हैं, बातचीत करते हैं, किसी भी तरीके की समस्या आती है election से संबंधित, चुनाव से संबंधित, उसके बारे में मदद करते हैं, जागरूकता का प्रचार प्रसार करते हैं कि किस तरीके से वोट डालना है, सही वोट कैसे डालना है, कहीं गलत ना हो जाए, सारी चीजों के बारे में कंप्लेन कैसे करनी है, वो सारी चीजें यहां पर होते हैं। अब चुनाव प्रक्रिया देख लेते हैं, चुनाव प्रक्रिया किस तरीके से चलती है। आपने ये देख लिया, चुनाव प्रक्रिया का संचालन करवाता है निर्वाचन आयोग। कैसे कराता है, तो अलग-अलग ऑफिसर्स और पर्यवेक्षकों के माध्यम से वो काम करवाता है। अलग-अलग उसके अधिकारी हैं और अलग-अलग जो है उन सबको अलग-अलग भूमिका देकर के उसके ऊपर पूरा कंट्रोल रखता है चुनाव प्रणाली के ऊपर कि कौन वोटर लिस्ट तैयार करेगा, कौन election करवाएगा, कौन उनके ऊपर नजर रखेगा, इन सब की चीजों पर वो करता है। अब election की प्रोसेस क्या होती है समझिए। भारत में लोकसभा और राज्यसभा, इन दोनों के लिए आम चुनाव आप देखते हैं। पांच साल का कार्यकाल होता है आमतौर पर, अगर पहले सरकार ना गिर जाए तो। लेकिन अगर मान लेते हैं पांच साल का कार्यकाल है तो भारत में पांच साल के बाद election होने जरूरी हैं, मैंडेटरी हैं। पहले भी किए जा सकते हैं अगर सरकारें जो है वो पहले गिर जाएं और कोई और सरकार ना बना पाए। अभी हम उन अपवादों पर नहीं जाएंगे, हम डायरेक्ट इस चीज पर लेकर के चलेंगे कि हाँ भैया पांच साल का कार्यकाल है, पांच साल के बाद election होने। अब मान लेते हैं कि पांच साल के बाद लोकसभा का भंग हो जाता, लोकसभा भंग हो गई पांच साल का कार्यकाल पूरा करने के लिए बाद, तो भंग होने के बाद आपको नई सरकार चाहिए, ठीक है।
जो सत्ता में आए, तो उसके लिए क्या करोगे, उसके लिए election कराना पड़ेगा। उस election के लिए आप वेट नहीं कर सकते कि पहले पूरा पांच साल का कार्यकाल समाप्त होगा उसके बाद फिर election कराएंगे, फिर और टाइम लेंगे, समय लेंगे। ये ध्यान रखिए, संविधान ये उल्लेख करता है कि भंग लोकसभा के अंतिम सत्र तथा नई लोकसभा के गठन के बीच छह माह से अधिक का अंतराल नहीं होना चाहिए। तो छह महीने का टाइम फिक्स कर दिया। बहुत सारे देशों में आप देखोगे कि वहां पर election होते ही नहीं है, बहुत लंबा लंबा समय तक election नहीं होते। जैसे कि भारत में पंचायती राज के लेवल पर होता था तिहत्तरवें संविधान संशोधन से पहले, पंचायती राज में निर्वाचित प्रतिनिधियों का प्रावधान तो बलवंत राय मेहता समिति ने कर दिया था, उनके आधार पर जवाहरलाल नेहरू ने उन्नीस सौ उनसठ में पंचायती राज को लागू तो कर दिया था, लेकिन election जो है वो समय पर नहीं होते थे। एक बार हो गए तो पता चला बीस साल तक election ही नहीं हो रहे। तो ऐसी स्थिति केंद्र और राज्य के स्तर पर ना जाए तो ये छह महीने का प्रावधान कर दिया गया कि अंतिम सत्र और नए सत्र उनके बीच में छह महीना, नई लोकसभा के गठन के बीच में छह महीने से ज्यादा का अंतराल नहीं होगा। इसलिए इसी बीच जो है चुनाव करा लेना होना चाहिए। अब चुनाव प्रक्रिया जो है उसमें सारी की सारी भूमिका आप देखोगे तो हमारे election commission की होती है। election commission क्या होता है कि चुनाव प्रक्रिया की शुरुआत के कुछ सप्ताह पहले एक संवाददाता सम्मेलन में नए चुनावों की घोषणा करते हैं। इस घोषणा के उपरांत उम्मीदवारों और राजनीतिक दलों के ऊपर चुनाव आचार संहिता लागू हो जाती है, यानी जब वो तारीखों का निर्धारण कर देते हैं। इस प्रक्रिया को एक एक करके समझ लेते हैं तो आपको ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। सबसे पहले तो चुनाव की अधिसूचना जारी की जाती है। जैसे ही लोकसभा का विघटन हो गया, नए election कराने निर्वाचन आयोग नए चुनाव की अधिसूचना जारी करेगा कि हाँ भैया नए election होने वाले हैं अब, ठीक है। और उस टाइम कोई तारीख निर्धारित नहीं की जाती कि कितनी कितनी तारीख को कब कब होगा। एक टेंटेटिव सी, एक संभावित सा समय सबको पता चल जाता है कि हाँ भैया अब एक महीने में, दो महीने में, ढाई महीने में, इतने समय में election जो है वो हो सकता है। ये चीजें हो जाती है, ठीक है जी, क्लियर। चलिए जी, अब इसके साथ साथ जैसे ही अधिसूचना जारी होती है फिर उसके बाद मामला शुरू होता है असली राजनीतिक प्रक्रिया का। कैसे शुरू होता है समझिए। अधिसूचना जारी होने के बाद जिन जिन के भी दिल में इच्छा है कि भैया हम अपने क्षेत्र से सांसद बने या विधायक बने, तो फिर वो लोग क्या करते हैं, वो अपनी उम्मीदवारी, वो अपने नॉमिनेशन उसको फाइल करते हैं। नामांकन पत्र जिसको बोला जाता है, वो नामांकन पत्र भरते हैं, अपना नामांकन दाखिल करते हैं। फिर नामांकन पत्र की एक लास्ट डेट होती है कि सबको बोला जाता है कि भैया फलाना फलाना तारीख तक सब जो भी election लड़ना चाहता है वो अपना नाम यहां पर दर्ज करा लो।
तो जो भी election लड़ना चाहते हैं, चाहे वो निर्दलीय लड़ना चाहते हो, पार्टी की सीट पर लड़ना चाहते हो, वो सब लोग अपना वहां पर नामांकन करवा लेते हैं। नामांकन पत्र भर देने के बाद अंतिम तारीख से एक सप्ताह पश्चात नामांकनों की जांच संबंधित चुनाव क्षेत्र के चुनाव अधिकारी करते हैं। नामांकन पत्रों की जांच होने से पहले जितने भी लोग जिन्होंने वो नामांकन पत्र दायर किया, election लड़ने की इच्छा जताई है, उनको मौका दिया जाता है कि भाई अगर आप election से नाम वापस लेना चाहते हो तो ले लो, election से बैठना चाहते हो तो बैठ जाओ, ठीक है। फिर उसके बाद नामांकन पत्रों की जांच होती है। अब ऐसा क्यों होता है, बैठने का मौका क्यों दिया जाता है? उसका रीजन यह है कि भारत में हर किसी को election लड़ने की आजादी है। अब ऐसे में क्या होता है, छुटपुट छुटपुट से भी कई सारे दल क्या करते हैं, बड़ी ही चालाकी से, वो कोई केंद्रीय पार्टी, कोई बड़ी पार्टी है, उसका कोई नेता होगा, मान लेते हैं बड़ी पार्टी है एक भारत में, और उस पार्टी का एक नेता है, एक उम्मीदवार है जिसने नामांकन भरा है, और उस उम्मीदवार का नाम है बाबू सोना। अब बाबू सोना ने अपना फॉर्म भरा, तो कई सारी छोटी छोटी छुटपुट से दल या कई सारे निर्दलीय से लोग वो क्या करते हैं, वो उसी नाम के किसी उम्मीदवार को ढूंढ करके लाएंगे और उसी बाबू सोना के नाम से अपना कैंडिडेटर फाइल करवा देंगे, अपना नामांकन पत्र दायर करवा देंगे। कई सारे, तो बाबू सोना के नाम से पांच छह लोग हो जाते हैं। अब ये बाबू सोना नाम से, एक ही नाम से चार पांच कैंडिडेट अगर हो गए तो इसका नुकसान तो केंद्रीय पार्टी को है, क्योंकि लोग, जनता कंफ्यूजन में आ जाएगी। election के टाइम, वोट डालते टाइम हो सकता है उनको यह ना पता चले कि भाई कंफ्यूजन में केंद्रीय पार्टी के बाबू सोना की बजाय किसी दूसरे बाबू सोना को वोट दे आए हूं, ठीक है, ये चीज तो ये एक प्रॉब्लम हो सकती है। तो ऐसे में कोशिश की जाती है, ऐसे जिनको डमी उम्मीदवार बोलते हैं, ठीक है, डमी कैंडिडेट बोलते हैं, इनसे बात की जाती है, इनको बिठाने की कोशिश की जाती है, प्यार से मान जाते हैं, कईयों को प्यार से बिठाया जाता है, कई लोग प्यार से नहीं मानते तो साम दाम दंड भेद सब तरीके के हथकंडे पार्टियां यूज करती हैं। इस दौरान में कई सारी पार्टियां सौदेबाजी भी कर लेती है बड़े उम्मीदवार के साथ कि देखो भैया तुम्हारा बाबू सोना खड़ा रहेगा, हमारा बाबू सोना बैठ जाएगा, हमारे बाबू सोना election नहीं लड़ेगा, लेकिन कुछ खाना पानी खर्चा पानी कर दो, दे दो कुछ दस पचास लाख बीस लाख एक करोड़ जो भी। तो ऐसे सौदेबाजी भी होती है। यहां पर election के टाइम पे भी लोग कमाई इनकम करने के ऊपर सोचते हैं, तो बड़े ही जुगाड़ू किस्म के लोग होते हैं। फिर उनके जो नामांकन पत्र हैं उनकी जांच की जाती है। जांच क्या की जाती है? जांच ये होती है कि भाई आपने उसमें जो जो चीजें भरी हैं, जो जो रिक्वायरमेंट है, योग्यताएं हैं, वो आपकी हैं कि नहीं, ठीक है, वैध है, आप election लड़ने के लिए योग्य हैं कि नहीं, इन सब आधारों पर आपका निर्णय किया जाता है। फिर जब आपका नामांकन फाइनल हो जाता है, आपका नामांकन पत्र वैध पाया जाता है, फिर आपको मौका दिया जाता है कि प्रचार करो, फिर आप चुनाव प्रचार करने का वो दिया जाता है। तो इस तरीके से सब लोग चुनाव प्रकार प्रचार करते हैं, है ना, वोट दो वोट दो, सभी लोग आपके पास आते हैं election में चुनाव। और बड़े ध्यान से आप देखना, हर कोई व्यक्ति अपने अपने तरीके से अलग अलग चुनाव प्रचार करता है। चुनाव प्रचार करने के लिए सबसे पहले वो क्या करते हैं, वो अपनी पार्टी का एक मैनिफेस्टो जारी करते हैं, जिसको वो बोलते हैं पार्टी का घोषणा पत्र, चुनावी घोषणा पत्र। उसके अंदर कई सारी घोषणाएं होती हैं, अलग अलग तरीके की घोषणाएं लिखी रहती हैं। सभी लोग, जैसे भारत में जिस तरीके की डिमांड है वैसी सप्लाई की कोशिश की जाती है। सारा खेल जो है ना दोस्त, वो डिमांड और सप्लाई का है। अब राजनीतिक पार्टियों को पता है कि भारत में वोटरों को लुभाना है तो उनको फ्री का लालच दो, तो वो आपको क्या लालच देंगे, हम देंगे फ्री बिजली। कोई कहेगा मैं 200 यूनिट फ्री दूंगा, तो दूसरा कहेगा नहीं मैं 500 यूनिट, तीसरा कहेगा नहीं मैं 1000 यूनिट, चौथा कहेगा कि जितना मर्जी बिजली ले सारी फ्री। ठीक है, तो एक से बढ़कर के एक फ्री की घोषणाएं होती हैं, अलग कुछ नहीं है, चीज वही। कोई वहां पर फ्री साइकिल बांटेगा तो कोई फ्री एलईडी बांट देगा, कोई फ्री साड़ी बांट देगा, कोई फ्री दारू का खंबा दे देगा, कोई फ्री कहेगा कि आपके अकाउंट में पैसे डलवा देंगे, सपने दिखा देंगे आपको। खास करके अगर आप बेरोजगार हैं तो आपके लिए तो एक ड्रीम कम ट्रू जैसा हो जाएगा कि आपको लगेगा यार मैं बेरोजगार हूं और मेरे खाते में तो इतने पैसे आने वाले हैं, तो मेरी तो जिंदगी संवर जाएगी, मैं तो वोट इसी पार्टी को दूंगा। <laughs> अलग अलग किस्म के वादे आपसे किए जाते हैं। हालांकि इनके ऊपर वो गाना नहीं सूट होता कि जो वादा किया वो निभाना पड़ेगा। यहां पर तो वो है, वादे किए हुए वादे जो ना वो अक्सर टूट जाया करते हैं, भूल जाया करते हैं, वादा ध्यान नहीं रखते। तो वो प्रचार करते हैं अलग अलग तरीके से, सब लोग प्रचार करते हैं, लोगों तक जाते हैं, रैलियां करते हैं, बड़ी बड़ी रैलियां करते हैं। आपने कई सारी रैलियां ऐसी देखी होंगी जिसमें गाड़ियां भरी भरी गाड़ियां चलती हैं, खूब सारी गाड़ियों पे गाड़ियां, सफारी या टाटा सुमो टाइप में या स्कॉर्पियो टाइप में, इस तरीके की गाड़ियां, एक से एक बड़ी से बड़ी गाड़ियां चलती हैं, आगे काफिला चलता है। उससे बाहुबल प्रदर्शन किया जाता है, शक्ति प्रदर्शन किया जाता है कि देखो मेरे पास कितने सारे लोग हैं। और इंडिया में लोग ऐसे शक्ति प्रदर्शन से बड़े प्रभावित होते हैं। वो जैसे देखेंगे, वाह भाई गजब, नेताजी के पास तो इतने सारे लोग, मैं भी इसी को वोट दूंगा क्योंकि दमदार तो यही है। वहीं कोई ऐसा ईमानदार सा, सीधा साधा सा ईमानदार व्यक्ति जिसके पास इतना खर्च करने के लिए पैसा नहीं है, वो ईमानदारी से election लड़ना चाहता है, उसकी वो वोट मांगने जाएगा, लोग ध्यान ही नहीं देते। ये है इस तरीके की चीजें जिसका परिणाम ये निकलता है कि भारत में अधिकतर नेता, आप देखोगे विधानसभा के स्तर पर और लोकसभा के स्तर पर ऐसे हैं जिनके ऊपर बहुत गंभीर गंभीर अपराध जो है ना उनके तहत केस दर्ज है, और पैसे के बलबूते ही वो बचे हुए होते हैं। लोगों को पता भी है कि वास्तविकता में इन्होंने ये काम किए हैं, गड़बड़ की, उसके बावजूद भी वहां पर वोट देते। ये एक विडंबना है भारत की राजनीतिक प्रणाली की। अब जब चुनाव प्रचार होता है, चुनाव प्रचार खत्म होता है, उसके बाद election कराया जाता है। election कैसे होता है? पूरे भारत में एक साथ एक ही दिन election नहीं होगा, क्योंकि यार इतनी, मान लेते हैं कि लोकसभा के election होना है, अब पूरे भारत में इतने करोड़ों मतदाता हैं, उन सबको एक ही दिन एक ही समय कैसे वोट डलवाओगे? तो ऐसे में मतदाताओं को वोट डालने के समुचित अवसर मिले, व्यवस्था बनी रहे, सही तरीके से election हो जाए, इसलिए चरणों में election कराया जाता है, अलग-अलग स्टेजेस में election कराया जाता है चरणबद्ध तरीके से। ठीक है जी। राष्ट्रीय चुनाव के लिए कई दिनों तक मतदान कराया जाता है। क्यों? मतदाताओं की भारी संख्या एवं बहुत बड़े पैमाने पर की जाने वाली चुनावी कार्यवाही को ध्यान में रख करके। ठीक है जी। अब मतगणना के लिए जब मतदान समाप्त हो जाते हैं, अलग-अलग चरण के मतदान जब समाप्त हो जाते हैं तो उसके बाद मतगणना होती है। अलग-अलग चरण में कैसे होते हैं? मान लेते हैं कि ये एक राज्य है, ठीक है, मान लेते हैं कि हरियाणा राज्य है, फॉर एग्जांपल ले लेते हैं, और मान लेते हैं कि इसमें ये अलग-अलग लोकसभा के क्षेत्र हैं, तो हो सकता है कि ये एक, दो और तीन, इन तीनों में प्रथम चरण में, एक चरण में election हो जाए, फिर उसके बाद जो बाकी के जो ये बच गए इन सारे जिलों में दूसरे चरण में मतदान करा लिया जाए। अगर उत्तर प्रदेश जैसा बड़ा राज्य है तो वहां पर तीसरा, चौथा, पांचवा चरण भी चलता है, ताकि election प्रॉपर तरीके से कंडक्ट करा लिए जाए, खास करके विधानसभा के चुनावों में। ऐसे ही लोकसभा के चुनावों में जब election कंप्लीट हो जाता है तो election कंप्लीट होने के बाद क्या होता है, उसकी मतगणना की जाती है। मतगणना के लिए एक अलग तिथि निर्धारित की जाती है तथा प्रत्येक चुनाव क्षेत्र के लिए संबंधित चुनाव अधिकारी द्वारा परिणाम घोषित किए जाते हैं। वहां के जो चुनाव अधिकारी हैं वो अपने पूरे क्षेत्र के सारे के सारे जो जीता है जो व्यक्ति उसको विजयी घोषित कर देते हैं। क्या किया जाता है, जिन जिन बूथों पर, जिन जिन मतदान केंद्रों पर वोटिंग होती है उन सारी ईवीएम मशीन को वोटिंग के बाद सील बंद कर दिया जाता है। सील बंद करके उन सारी ईवीएम मशीनों को एक बड़े सेंटर पर, एक निर्वाचन केंद्र पर जहां पर सुविधा होती है, ज्यादा जगह होती है, वहां पर सारे आसपास के क्षेत्रों के ईवीएम मशीनों को लाया जाता है। सभी पार्टियों के एजेंट वहां पर होते हैं, election ऑफिसर्स जो हैं वो वहां पर होते हैं, वो वहां पर मतगणना करते हैं पार्टी के एजेंटों के सामने। और मतगणना करने के बाद जिस भी उम्मीदवार के पास सबसे ज्यादा वोट मिलते हैं, जिस भी कैंडिडेट को सबसे अधिक वोट मिलते हैं, उसको विजयी घोषित कर दिया जाता है। भारत में बहुमत नहीं चाहिए होता है किसी कैंडिडेट को जीतने के लिए। भारत में first past the post system है, जिसको सबसे ज्यादा सीट मिली वो election जीत जाएगा। ठीक है, ये इस तरीके से है। अब इसी के साथ साथ चुनाव प्रक्रिया जो है वो संपन्न हो जाती है और उसके बाद लोकसभा का सत्र और विधानसभा का सत्र बुलाया जाता है। राष्ट्रपति लोकसभा के सत्र को आहूत करते हैं, राज्यपाल विधानसभा के सत्र को आहूत करते हैं। ये बेसिकली चीजें थी। अब यहां पर चुनाव प्रचार और इससे संबंधित कई सारी प्रक्रियाएं हैं, इनको देखने की जरूरत नहीं क्योंकि वही चीजें हैं, प्रोसेस वही है जो मैंने आपको समझाया था। तो राजनीतिक दल किस किस तरीके से चुनाव प्रचार करते हैं, ये यहां पर जाने से पहले इसमें एक इंपॉर्टेंट चीज है जो मैं आपको देख ले बता देता हूं कि जितने भी उम्मीदवार हैं और जितने भी दल हैं, राजनीतिक दल हैं, उनसे यह अपेक्षा की जाती है कि वो निर्वाचन आयोग द्वारा राजनीतिक दलों की आम सहमति के आधार पर तैयार की गई आदर्श आचार संहिता का पालन करेंगे। मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट इसको कहा जाता है। देखिए, election लड़ते टाइम अपनी मन मर्जी से गलत तरीके से कोई election ना लड़े, गलत तरीके से लोगों को मैनिपुलेट ना करे, इन सब चीजों के लिए कुछ टर्म एंड कंडीशन बनाई जाती है। जैसे आप लोग ऑफिसर बनते हैं एग्जाम पास करके, तो आपके लिए भी मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट होता है, होता है कि नहीं, कि भैया आप रिश्वत नहीं ले सकते, ठीक है। आप आईएएस ऑफिसर हैं तो ऐसे में आप किसी का काम करने के बदले पैसे की डिमांड, उपहार की डिमांड, इस तरीके की चीजें नहीं कर सकते। किसी पार्टी की स्पष्ट विचारधारा में सम्मिलित होते उसका समर्थन नहीं कर सकते। कुछ कोड ऑफ कंडक्ट होते हैं। ऐसे ही राजनीतिक election के लिए भी आचार संहिता होती है। अब जानकर के बड़ी इंटरेस्टिंग सी चीज लगेगी कि ये आचार संहिता बनाई तो जाती है निर्वाचन आयोग के द्वारा, लेकिन निर्वाचन आयोग इस आचार संहिता को बनाने के लिए जितनी पार्टियां हैं उन सारी पार्टियों से बातचीत करता है, उनसे सहमति बनाता है, आम सहमति, और उनकी सहमति पर भारत में आचार संहिता बनाई जाती है। अब सोचिए, जब पार्टियां ही आदर्श आचार संहिता बनाने लग रही हैं तो वो किस तरीके की आदर्श आचार संहिता बनाने की में वो करेंगे। कोई भी ऐसा सख्त कदम जिससे उनके ऊपर खतरा मंडराए उसको वो फॉलो करना पसंद नहीं करते होंगे, है ना। इसीलिए क्या होता है कि भारत में जितनी भी जो आदर्श आचार संहिता आप देखते हो वो इतनी अधिक सख्त, इतनी अधिक सशक्त देखने को नहीं मिलती है, और उसका वॉयलेशन भी देखने को बहुत मिलता है, ठीक है, कि गलत तरीके से किस तरीके से आपको व्यवहार करना चाहिए, किस तरीके से काम कर, करना चाहिए, वो आदर्श आचार संहिता में होता है। जैसे कि उसमें ये होता है कि भाई election के टाइम आप किसी को पैसे का लालच दे करके वोट नहीं खरीद सकते, आप इस तरीके के भाषण बयानबाजी नहीं कर सकते कि उससे जातिगत द्वेष पैदा हो जाए, धार्मिक विद्वेष पैदा हो जाए, दंगे होने की संभावनाएं हो। ये जितने भी बनाई जाते हैं इन सबका खुल करके भारत के election में उल्लंघन किया जाता है। आदर्श आचार संहिता लागू होती है जब निर्वाचन आयोग एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करता है और प्रेस कॉन्फ्रेंस करके सभी तारीखें अनाउंस कर देता है, डेट अनाउंस कर देता है कि भैया फलाना फलाना तारीख को पहला चरण होगा, फिर दूसरा चरण होगा, फिर तीसरा चरण होगा।
तो इसका मतलब यह है कि जिस दिन उसने वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करके इन चरणों की घोषणा की, ठीक है, लगभग दो हफ्ते के करीब का समय होता है, चौदह से पंद्रह दिन का, तो इस दौरान में आदर्श आचार संहिता लागू हो जाती है। इस दौरान आपके द्वारा चुनाव प्रचार की गतिविधियों के ऊपर प्रतिबंध लगा दिया जाता है। लेकिन आप देखना, लोग election के टाइम तक, जब तक वो घर वोटर घर से नहीं निकल जाएगा तब तक उनके पैर पड़ पकड़ पकड़ करके वोट मांगते हैं। अभी शायद राजस्थान यूनिवर्सिटी का election हुआ, राजस्थान छात्र संघ का election हुआ, और कई सारे वीडियो वायरल हुए कि जैसे ही कोई वोटर आ रहा वोट डालने के लिए, जितने भी कैंडिडेट थे और उन कैंडिडेट के जितने भी सपोर्टर थे, वो हर वोटर के पैरों में गिर रहे, लोट करके पलोट करके पैर पकड़ पकड़ करके उनको बोल रहे कि हमारे वोट डाल करके आओ, हमारे लिए वोट डाल करके आओ। हर किसी ने ऐसे कई सारे वीडियो वायरल हुए। आप अगर यूट्यूब पर भी चेक करेंगे ना तो आपको यूट्यूब पर इस तरीके के वायरल वीडियो मिल जाएंगे कि किस तरीके से एक एक वोट के लिए संघर्ष किया। उनका डेडिकेशन भी दिखाता है कि यार कि वो कितना डेडिकेटेड है एक एक वोट के लिए, वो भी है। तो ये चीज है। यहां पर अगर हम बात करते हैं तो आप इस तरीके की चीजें कर नहीं सकते हो। election के टाइम जब वोटिंग हो रही है, वोटिंग की प्रक्रिया के दौरान आप मतदाताओं को, मत को प्रभावित नहीं कर सकते कि भैया मेरे को वोट दो मैं ये दे दूंगा। और आमतौर पर आप देखना बड़ी चालाकी से क्या करते हैं वोटिंग, बहुत पार्टीज जो है वो क्या करती हैं, वो अपना कैलेंडर छपवाती हैं, अपना पेन छपवाते हैं, अपनी की चेन छप बनवाते हैं, उनके ऊपर उनकी पार्टी का नाम, चुनाव चिन्ह, ठीक है, उनका किसी जो संयोजक वगैरह है, किसी का पार्टी के ऑफिस का कहीं का नंबर भी लिखा रहता है, ठीक, और उसमें उनके नेता की फोटो भी लग रही रहती है। इस तरीके से जब सामान्य चुनाव प्रचार खत्म हो जाता है, आचार संहिता लागू है, उस समय देखना वो लोगों से बात करते हैं और लोगों के माध्यम से घर घर तक किसी को पेन पहुंचा रहे हैं, किसी को डायरी पहुंचा रहे हैं, किसी को कैलेंडर पहुंचा रहे हैं। वो भी चुनाव प्रचार का एक हिस्सा है, लेकिन वो लगे हुए हैं। तो भारत में सरेआम उल्लंघन होता है, मखौल उड़ाया जाता है। जैसे कि चुनाव खर्च की सीमा है, लोकसभा के चुनाव के लिए मान लेते हैं कि 80 लाख की समय खर्च की सीमा है कि एक उम्मीदवार 80 लाख से ज्यादा खर्च नहीं कर सकता। लेकिन आप रियलिटी देखोगे आपको सदमा सा लग जाएगा। 80 लाख में तो आप कहते हैं ना कि ऊंट के मुंह में जीरा, वैसा होता है। एक एक लोकसभा का उम्मीदवार भारत में आमतौर पर पांच पांच छह छह करोड़ दस दस करोड़ रुपए खर्च करता है election में। अब आप कहोगे सर जब चुनाव सीमा लगा रखी है उसके बावजूद ये लोग उस चुनाव सीमा से ज्यादा खर्च करते हैं, चुनावी पर्यवेक्षक भी हैं, वो भी व्यय पर्यवेक्षक हैं, वो भी नजर रखते हैं, इसके बावजूद इनके election को, इनके चुनाव को रद्द क्यों नहीं किया जाता?
ऐसे में निर्वाचन आयोग मजबूर हो जाता है। मजबूर क्यों हो जाता है? क्योंकि सारे ही एक जैसे हैं। कहते ना इस हम, इस हमाम में सब नंगे हैं। तो वो ऐसा है कि हर उम्मीदवार, हर कैंडिडेट, हर पार्टी इसी तरीके से खर्च करवा रही है। अब निर्वाचन आयोग क्या करे, सभी का election रद्द कर दे, फिर नए सिरे से election कराना, नया वो कराना, कहां से इतना पैसा आएगा, कहां से इतनी व्यवस्था होगी, और हो ही नहीं पाएगा। सभी लोग ये आदर्श आचार संहिता बनाने वाली भी पार्टियां ही हैं, निर्वाचन आयोग बनाता जरूर है लेकिन सहमति पार्टियां देती हैं और तोड़ने वाली भी पार्टियां ही हैं। निर्वाचन आयोग के सामने बड़ी विडंबना वाली स्थिति आ जाती है। तो ऐसे में वो केवल उन्हीं मामलों पर कार्रवाई करता जो बहुत ज्यादा अनैतिक हो गए, जिन्होंने बहुत ही ज्यादा अति कर दी। कहते हैं ना जिसने अति ही कर दी, थोड़ी मोड़ी गलतियां तो माफ कर दी जाती है, लेकिन जिसने अति कर दी उस तरीके की चीजें। जैसे आप लोग वो भी करते हो ना कि जब आपको किसी के साथ क्या होता है, अच्छा जी एक मिनट रुकिए जी, जब आप लोगों को किसी के साथ हो सकता है कि प्यार हो गया, प्यार मोहब्बत हो गई, सामान्य तौर पर चीजें चल रही है तब तक ठीक है, आप दोनों के पास इंडिपेंडेंस है, स्वतंत्रता है, लेकिन कोई एक जना साइकोगिरी पर उतर जाए, ठीक है, और साइकोगिरी पर उतर करके अगर हम बात करते हैं तो फिर वो हर चीज पे करने लगे, यहां क्यों गई तुम, उससे क्यों बात की तुमने, तुमने ये वाला कपड़ा क्यों पहना, तुमने फटी जींस क्यों पहनी, तुमने निक्कर क्यों पहनी, तुमने मेरा फोन उठाने में दो मिनट की देरी क्यों की, तुमने उस लड़के को क्यों देखा या तुमने उस लड़की को क्यों देखा। तो ये अति हो जाती है। तो ऐसे में फिर आप क्या करते हो, आप उसके साथ रहना पसंद नहीं करोगे ना ऐसे किसी भी पर्सन के साथ, ऐसे से दूरी बनाओगे, या उसके खिलाफ हो सकता है कि आप कंप्लेन करा दो जाकर के पुलिस में कि भाई देखो मेरे को परेशान कर रहा है, तंग कर रहा है। जब तक चीजें ठीक चल रही थी, थोड़ी मोड़ी थी, मैनेजेबल थी, आप लोग कंप्लेन नहीं करते, लेकिन जब अति हो गई तो आप कंप्लेन भी कर देते हो, फिर पुलिस आती है पकड़ करके धर कर ले जाती है, उसकी पूरी आस्की का भूत उतार दिया जाता है, फिर वो चाहे लड़का हो कि लड़की हो। ऐसे ही यहां पर भी है, अगर कोई राजनीतिक उम्मीदवार ज्यादा अति कर देता है तो निर्वाचन आयोग उस पर व्यवहारिक तौर पर कार्यवाही करते हैं। आमतौर पर सभी इस एक ही प्रक्रिया में चल रहे होते हैं तो दिक्कत हो जाती है। ठीक है जी, चलिए तो ये हुआ। अब मतपत्र और चुनाव चिन्ह, ये भी आपको पता होना चाहिए। आपको पता है ये क्या है? आप में से कितने लोग हैं जिन्होंने वोट डाला है? ईमानदारी से बताना, कौन कौन लोग हैं जिन्होंने वोट डाला है? कमेंट बॉक्स में बताना कौन कौन ऐसे लोग हैं जिन्होंने वोट डाला है, कौन कौन है जिन्होंने वोट डाला है। तो अगर आपने वोट डाला है, आप हाल फिलहाल की जनरेशन के हो, तो आपने ये जरूर देखा होगा, इसको बोला जाता है ईवीएम मशीन। ठीक है, इसमें आपके पार्टी के उम्मीदवार का नाम, उनका चुनाव चिन्ह और यहां पर बटन होता है, उस बटन को दबाने से आप जिसके सामने बटन दबाओगे उसका वोट जो है डल जाएगा। अब ऐसे में मतपत्र और चुनाव चिन्ह होते हैं, क्या होते हैं? जो भी कैंडिडेट election लड़ता है, ठीक है, जिस पार्टी से वो लड़ता है तो उस पार्टी का एक चुनाव चिन्ह होता है। अगर वो मान्यता प्राप्त राजनीतिक दल से है तो उनकी पार्टी का चुनाव चिन्ह आरक्षित रहता है। जैसे कि अगर कांग्रेस से लड़ेगा तो हाथ का आएगा, बीजेपी से लड़ेगा कमल का फूल आएगा, आम आदमी पार्टी से लड़ेगा तो झाड़ू आएगी, है ना। इस तरीके से उनके चुनाव चिन्ह रिजर्व है। कोई निर्दलीय लड़ रहा है या गैर मान्यता प्राप्त पार्टी से लड़ रहा है तो उनको निर्वाचन आयोग जो है वो चुनाव चिन्ह आवंटित करता है अलग से, तो वो उनके चुनाव चिन्ह इस तरीके से रहते हैं। और सबसे लास्ट में सबसे नीचे जो बटन होता है उसको बोला जाता है नोटा। नोटा का मतलब नन ऑफ the above, इनमें से किसी को भी हम पसंद नहीं कर रहे, हम इसमें से किसी को भी वोट नहीं देना चाह रहे, उसका मतलब है नोटा। तो वो नोटा का भी आपके सामने विकल्प होता है। तो ये इसमें बुक के अंदर जो लिखा गया है कि मतदान मतपत्र छपवाए जाते हैं, सूची बनाई जाती है, ठीक है, और उन मतपत्र पर ठप्पा लगता है, मोहर लगता है, ये पहले की बात हो गई है। अब क्या होता है, अब इस तरीके की चीजें नहीं होती हैं, अब डायरेक्ट वो एक मतदाताओं की सूची बनाई जाती है, ठीक है, और उस मतदाताओं की सूची के बाद ठप्पा लगाने वाला जो सिस्टम था वो समाप्त हो गया, सब लोग ईवीएम मशीन में जाकर के वोट डाल करके आते हैं, ठीक है जी, ईवीएम मशीन में। अब मतदान दिवस की अगर हम बात करते हैं, मतदान दिवस में क्या होता है, सबके लिए अलग-अलग समय पर आप देखोगे ना, अलग-अलग निर्वाचन की तिथियां होती हैं, तो मतदान प्रक्रिया हमेशा गुप्त होगी। इस तरीके से आप देखिए, कोई एक सरकारी, कोई भी सरकारी कार्यालय या कोई सरकारी स्कूल हो गया, सरकारी कॉलेज हो गया, कोई भी सरकारी संस्थान, सरकारी भवन, उसके अंदर कोशिश की जाती है कि election की प्रक्रिया संचालित की जाए, क्योंकि सरकारी संस्थानों को वो जो है वो न्यूट्रल होते हैं, वो किसी के प्रति झुकाव नहीं रख सकते हैं, तो वहां पर फेयर election, स्वतंत्र स्वच्छंद तरीके से election होने की संभावना जो है वो रहती है। अब मतदान जो होता है वो गुप्त होता है। गुप्त मतदान का मतलब ये है कि आपने जिसको वोट डाला वो केवल आपको पता है, आपके अलावा किसी को नहीं पता। आप जब भी वोट डालने जाएंगे ना तो आपको ही पता रहेगा। सबसे पहले जैसे क्या करेंगे, किसी सार्वजनिक स्थल पर मतदान केंद्र स्थापित किए जाते हैं, जैसे कि विद्यालय या सामुदायिक भवन, ठीक, ताकि सब अधिक से अधिक लोग वहां पर आए, वोट डालने के लिए आए। प्रत्येक मतदाता को मतदान केंद्र की दूरी दो किलोमीटर से अधिक नहीं होती, ठीक है जी। तो कोशिश यही की जाती है कि दो किलोमीटर से दायरे में ही मतदान केंद्र जो है वो बनाया जाए, ताकि ज्यादा दूर से ना आए। प्रवेश करते ना, जब आप एंट्री लेते हैं तो एंट्री लेते टाइम आप देखना वहां पर कुछ लोग बैठे रहते हैं एक लिस्ट लेकर के, वो जैसे आप एंट्री करेंगे तो पहले आप अपना वोटर कार्ड आपको दिखाना होता है, आप अपना वोटर कार्ड दिखाओगे, वो उस लिस्ट में आपको चेक करेंगे कि हाँ भैया आपका नाम है कि नहीं। अब वो मिला लेंगे कि हाँ भाई लिस्ट में आपका नाम है, फिर वो आपको कहेंगे कि ठीक है अब आगे चले जाओ, जहां पर वोटिंग हो रही है उस कमरे की तरफ आपको रास्ता दिखा देंगे और कमरा नंबर भी बता देंगे कि भैया आपका नंबर कौन से वाले बूथ में है, कहां पर आपको वोट डालना है। फिर आप वहां पर जाओगे। फिर जब वहां पर आप पहुंचोगे तो जो मतदान केंद्र में जो छोटे-छोटे से कमरे होते हैं ना, उसमें आप पहुंचोगे और वहां पर पहुंच करके उस कमरे के अंदर एंट्री करोगे तो वहां पर एक टेबल लगी रहेगी, उस टेबल के साथ में दो तीन लोग बारी-बारी से बैठे रहेंगे। एक पर्सन, एक व्यक्ति एक बार फिर से आपका वो लिस्ट वोटर ना आईडी लेकर के लिस्ट में नाम चेक करेगा। नाम चेक करने के बाद उस पर टिक लगा करके वो आपको आगे वाले के पास भेजेगा। आगे वाला क्या करेगा, फिर आपके नाखून पर यहां पर एक स्याही का निशान लगाएगा, ठीक है। स्याही का निशान लगाने के बाद फिर वो कहेगा कि सामने देखो मशीन है, ईवीएम मशीन, उसमें जाकर के वोट डाल दो। फिर आप वहां पर जाकर के वोट डाल दोगे और वोट डालने के बाद आप बाहर आ जाओगे। ये होती है वोटिंग की प्रक्रिया। आप एक बार जाओगे तो बड़ी इंटरेस्टिंग सी लगेगी ये प्रक्रिया और आपको जानना जरूरी है क्योंकि इस प्रक्रिया में आप यूपीएससी का एक सवाल हल कर जाओगे। प्री के अंदर वोटिंग से रिलेटेड कई सारी चीजें आ जाती हैं। अगर आप ये प्रक्रिया एक बार अपनी जिंदगी में करते हो तो आपको Prelims से रिलेटेड एक क्वेश्चन का व्यवहारिक ज्ञान जरूर हो जाएगा। और मेंस में तो यहाँ का ये हॉट फेवरेट मुद्दा है, चुनाव ऐसे का भी मुद्दा है, निबंध का भी मुद्दा है, तो वहां पर भी आप बहुत सारी व्यवहारिक चीजें डाल पाओगे जो रियलिटी में आप चीजें वहां पर अनुभव करोगे वो, ठीक है। भारत में अगर हम बात करते हैं ना तो पहले ईवीएम मशीन यूज नहीं की जाती थी। पहले जो है ना ये ईवीएम मशीन जो आप देख रहे हैं, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन, इनका चलन 2000 के बाद से ज्यादा हुआ। उससे पहले इक्का दुक्का बार कभी कभार करने की कोशिश की गई थी। पहले क्या होता था, पहले एक मतपत्र छापा जाता था, एक पर्चा होता था, उस पर्चे के ऊपर कैंडिडेट के नाम होते थे, ठीक है, यहां पर नाम और चुनाव चिन्ह इस तरीके से होता था और वो पर्चा रखा जाता था। आपको क्या करना पड़ता था, वहां पर एक मोहर रखी होती थी तो वो मोहर को उठाना था, उसको स्याही में लगाना था, ठीक है, स्टाम्प पे, और उसके बाद उसको ठप्पा लगाना होता था, आपको ठप्पा लगा करके वोट डालना पड़ता था। और फिर उसको मोड़ करके उस लिस्ट को एक मत पेटी होती थी उसके अंदर डालना पड़ता था। जैसे लेटर डालने जाते हैं ना आप, लेटर डालते हैं लेटर बॉक्स के अंदर, ऐसे ही एक मतदान पेटी होती थी, उस मतदान पेटी के अंदर आपको वोट डालना होता था। अब ये प्रक्रिया थोड़ी सी जटिल थी यार, इससे के कारण क्या होता था, एक तो कई सारे वोट गलत पड़ जाते थे, अवैध हो जाते थे, रद्द हो जाते थे।
सही तरीके से अगर सही जगह पर निशान नहीं लगा, कोई ऐसा निशान किसी ने ठप्पा लगाने जा रहा है, उसका ठप्पा ऐसे लग गया दोनों के बीच में, अब वो समझ में नहीं आ रहा उसने वोट इसको डाला कि इसको वोट डाला, तो वोट रद्द हो जाता है। एक तो ये गड़बड़ थी। दूसरी चीज, उसमें इतने ज्यादा कागजों का यूज होता था कि भारत में बहुत बड़ी संख्या में पेड़ों की कटाई करनी पड़ती थी। कागज पेड़ से बनते हैं, तो बड़ी संख्या में इतने पेड़ काटने पड़ते थे जिससे कि भारत में पर्यावरण असंतुलन की समस्या उत्पन्न होने लग जाती थी। क्योंकि election पूरे भारत में इतने बड़े स्तर पर होता था, इससे बड़ा भारत में कोई भी महोत्सव नहीं है जितना बड़ा चुनाव का महोत्सव होता है। इसके साथ साथ उसमें होता क्या था कि जो बाहुबली टाइप के लोग ना, गुंडे टाइप के लोग हैं, वो आकर के बूथ कैप्चर कर लेते थे, गोली बंदूक लेकर के, हथियार लेकर के आते, मतदाता पेटी लेते और वहां पर अपने उम्मीदवारों की खुद ही ठप्पा लगा लगा करके लगा लगा करके वोट डाल देते उसके अंदर, या वो मतदान पेटी उसको ही लूट करके भाग जाते। तो बहुत सारी गड़बड़ियां थी। उन सारी गड़बड़ियों को दूर करने के लिए ईवीएम मशीन का यूज प्रारंभ किया गया, जो कि एकदम बहुत ही सरल तरीके से, इजी तरीके से आपको वोट देने के लिए सक्षम जो है बनाती है। अगर आपने पुरानी फिल्में देखी हैं, कोई बॉलीवुड की पुरानी फिल्में मिथुन टाइप की, I am a disco dancer है, या धर्मेंद्र टाइप की पुरानी फिल्में, उसमें आप देखना कि उसमें ये सीन बड़े होते हैं कि वो जाएंगे और जाकर के पूरा का पूरा बूथ लूट लेंगे, हमला कर देंगे, सेम वैसा होता था। तो इसलिए निर्वाचन आयोग ने ईवीएम मशीनों का प्रयोग शुरू किया और अब पूरे भारत में विधानसभा और वो लोकसभा के जो आप जो भी जितने भी election होते हैं अब वो ईवीएम मशीन पर ही होते हैं। इवन स्थानीय स्तर के जो चुनाव है, लोकल गवर्नमेंट के जो election है, वो भी ईवीएम पर होते हैं। ये पहले वाला मतदान मतपत्र होता था इस तरीके का, ये देखिए यहां पर ऐसे ऐसे नाम होता था, फोटो, तो ये बड़ा वो हो जाता था। पारंपरिक मतपत्रों की प्रणाली में के बजाय ईवीएम के लाभ वही है जो मैंने आपको बताया कि अवैध और संदेहास्पद जो मत है उनकी संभावना समाप्त हो जाती है, मतगणना की प्रक्रिया आसान हो जाती है, वोटों को गिनना बड़ा आसान हो जाता है। बार बार मतपत्र से एक एक पर्ची निकाल निकाल करके निकाल निकाल करके गिनने की आवश्यकता नहीं है। मशीन के अंदर डायरेक्ट काउंटिंग होती है, वो काउंटिंग आप देख सकते हैं। लाइट चली गई, घबराना नहीं है, शकल जरूर ना दिख रही हो लेकिन आवाज आपको आती रहेगी। कागज की खपत जो है वो कम हो जाती है, पर्यावरण पर सकारात्मक असर पड़ता है, छपाई की लागत कम हो जाती है, तो election में जो एक्स्ट्रा खर्चा होता था वो खर्चा थोड़ा कम हो जाता है। ये सारे फायदे यहां पर होते हैं। मतगणना, मतदान समाप्त होने के बाद फिर क्या होते हैं, मतगणना आरंभ होती है और जो विजयी उम्मीदवार है उसका नाम घोषित कर दिया जाता है, election समाप्त हो गया।
इस election के अंदर आपने अभी निर्वाचन आयोग की भूमिका देखी, निर्वाचन आयोग किन किन अधिकारियों को नियुक्त करता है अलग अलग स्तर पर उनकी भूमिका देखी, वो क्या करते हैं। इसके साथ साथ बूथ के स्तर पर निर्वाचन की प्रक्रिया कैसे होती है, आप घर से निकलने के बाद वोट डालने तक, फिर रिजल्ट कैसे आता है, ये सारा आपने देख लिया। इन सब चीजों के बीच में वहां पर एक और महत्वपूर्ण संस्था है जो बहुत बड़ा योगदान देती है, उसको हम बोलते हैं मीडिया, जनसंचार के माध्यम। वो सभी हो सकते हैं, ठीक है, वो हर तरीके के मीडिया जो है वो इसमें बहुत बड़ी भूमिका निभाती है। चुनावी प्रक्रिया जो है ना, इसको अधिक से अधिक पारदर्शी बनाने में जन माध्यमों का जो है इनको प्रोत्साहित किया जाता है कि भैया तुम आओ और तुम कवरेज करो, election का कवरेज करो, आकर के दिखाओ कि कहां पर देखो कितने शांतिपूर्ण तरीके से election हो रहा है, देखो कितने प्यार से लोग वोट डाल रहे हैं, देखो कोई धांधली नहीं हो रही है, है ना। आपको इससे एक रुझान भी पता चलेगा और election के बारे में लोगों की अवेयरनेस भी आएगी। कुछ हमारे जैसे लोग वो तो वीडियो में वोट डालने स्टार्टिंग में इनिशियली जब हम नए नए जवान हुए, नए नए अडल्ट हुए, वोटिंग डालने का जो शौक था वो इसीलिए ही था कि मीडिया में फोटो आ जाए, कहीं यहां पर वीडियो में दिख जाए, फोटो में छप जाए कहीं पर, तो इसी चक्कर में डाल आते थे वोट, है ना। तो ये पारदर्शिता बनाए रखने के लिए जो है ये बहुत ज्यादा भूमिका निभाते हैं। अब देखना कि जितने भी मीडिया कर्मी है ना, उनको पास दिए जाते हैं, उनको पास बना करके दिए जाते हैं कि वो मतदान केंद्र के पास चले जाएं, वहां पर उनकी एंट्री, अंदर तक उनकी एंट्री रहे। एक साधारण नागरिक, साधारण व्यक्ति को आप देखोगे वोट डालने के अलावा आप उस मतदान केंद्र के आसपास भी नहीं फटक सकते, आपको कहीं निकलना होगा, दाएं बाएं से निकलना पड़ेगा। लेकिन जो जर्नलिस्ट हैं, जो मीडिया कर्मी हैं, वो सब लोग उनके एक स्पेशल पास बनाया जाता है, वो वहां पर election शुरू होने से पहले से लेकर के मतगणना होने के बाद तक, रिजल्ट अनाउंस होने के बाद तक भी वो वहां पर बने रह सकते हैं। जबकि आप वोट डालने के बाद वहां पर खड़े नहीं हो सकते, आपको वापस जाना पड़ेगा। ये इनको दिया जाता है ताकि ज्यादा से ज्यादा लोग जो हैं वो आए, निष्पक्ष आधार पर चीजें होती रहें। अब चुनाव याचिका होती है, अगर मान लेते हैं कि किसी कैंडिडेट को या किसी उम्मीदवार को या किसी वोटर को इनको यूं लगता है कि यार election में धांधली हुई है, गलत तरीके से काम हुआ है, तो कोई भी चुनावकर्ता अथवा उम्मीदवार चुनाव याचिका दायर कर सकता है यदि उसको यह विश्वास हो चुका हो कि चुनाव में कदाचार हुआ है, उसको यह लगे कि यार ये election में कोई ना कोई धांधली हुई है, गड़बड़ी हुई है, तो वो election इस तरीके का पिटीशन चुनाव याचिका दायर कर सकता है और पूरा का पूरा चुनाव क्षेत्र इसमें संलग्न होता है। क्या होता है, हाई कोर्ट में यह मामला जाता है। चुनाव याचिका हमेशा ध्यान रखना, सुप्रीम कोर्ट सॉरी राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति ये दोनों की मामला जो जाएगा चुनाव से संबंधित कोई भी, वो सुप्रीम कोर्ट में जाएगा। राज्य के स्तर पर जितने भी election हैं उन सब के मामले हाई कोर्ट में जाएंगे, चाहे वो लोकसभा का election हो आपके, चाहे विधानसभा के election हो, आप सांसद बनना चाहते हो, कोई भी बनाना चाहते हो, ठीक है।